नमस्कार दोस्तों, plumber mind के इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक पाँच बाई दस फीट के बाथरूम की, जिसके अंदर हमने एक कम्बोर्ड लगाया है, एक बाथटब लगाया है और एक वॉश बेसिन लगाया है। तो नॉर्मल सी बात है कि हर घर में अलग-अलग दिशा के अंदर अलग-अलग दरवाजे होते हैं और हर एक बाथरूम की अलग डिज़ाइन होती है। तो हो सकता है ये डिज़ाइन किसी न किसी मेरे भाई के काम आ सके। इसके ऊपर अगर आप थोड़ा सा गौर करें तो इस पर थोड़ा सा अल्टरनेट करके दूसरी पोजीशन पे भी इसको चेक कर सकते हैं। वीडियो आगे बढ़ाने से पहले सभी से कहना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है। एक हमारा चैनल है electrical mind के नाम से, जिसमें इलेक्ट्रिक संबंधित भी वीडियो मिलती है। तो मेरे दोनों चैनल उन बंदों के लिए ज़्यादा पावरफुल और मतलब अच्छे लगते हैं जो लोग अंडर कंस्ट्रक्शन अपना काम करवा रहे हैं, तो उनके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारा चैनल और हर एक plumber के लिए भी ये फ़ायदेमंद है। तो चलिए बात करते हैं। इसकी चौड़ाई है पाँच फीट, लंबाई है दस फीट। तो क्या ज़रूरी होता है, कितना ज़रूरी होता है वो देखते हैं। एक यहाँ पे बाथटब लगा है जिसकी चौड़ाई है ढाई फीट और लंबाई है पाँच फीट, जो फिक्स टू फिक्स इस कॉर्नर में आया है। उसके बाद में यहाँ पे एक जगह छोड़ी जाती है ताकि जब भी बंदा नहा के बाहर निकले तो उसको एक एरिया चाहिए होता है खड़े होने के लिए, कपड़े चेंज करने के लिए या फिर अपने बदन को सुखाने के लिए एक एरिया होता है। तो बाथ टब के लिए कम से कम बाथ टब के बाद में आप 24 इंची जगह रख सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आपको रिकमेंडेड करेंगे हम 30 इंची, यानी कि ढाई फीट। यानी कि कहें तो एक पाँच बाई दस के बाथरूम में पाँच बाई पाँच बाई की पाँच की जगह बाथरूम के अंदर टब के लिए छोड़ दी, बाकी जो पाँच बाई पाँच है उसमें आप कम्बोर्ड और वॉश बेसिन लगाएंगे। तो कम्बोर्ड और वॉश बेसिन लगाने के लिए मैं सीधा सा बात बताऊंगा। इस बाथरूम को हमने चार हिस्सों में बांटा है, यहाँ से लेके यहाँ तक ढाई फीट, यहाँ से लेके यहाँ तक ढाई फीट, यहाँ से लेके यहाँ तक ढाई फीट और यहाँ से लेके यहाँ तक ढाई फीट। पहले ढाई फीट में आपने बाथ टब लगा दिया ढाई बाई पाँच फीट का। उसके बाद में आपने चौबीस इंची या फिर ढाई फीट आप जगह छोड़ सकते हैं, यानी दो फीट से लेकर ढाई फीट तक जगह आपको छोड़नी पड़ेगी, क्योंकि बंदा आसानी से और ईजीली वहाँ पे अपने जो दिनचर्या के काम है वो वहाँ पे कर सके। उसके बाद में जो जगह बच गई उसका सेंटर लेना है, ढाई फीट का सेंटर लेंगे तो यहाँ पे आप कम्बोर्ड लगाएंगे और कम्बोर्ड के आगे कम से कम 21 इंची जगह होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा ढाई फीट, यानी कि ढाई फीट का एक कम्बोर्ड है तो ढाई फीट आपके आगे जगह आसानी से बच जाएगी। इस ढाई फीट के बाद में जगह बचती है अपनी ढाई फीट और, जिसमें हमें वॉश बेसिन लगाना है। तो इस किनारे को पकड़ करके आप यहाँ पे, यानी कि इस किनारे की धार से आप वॉश बेसिन लगाइए और पीछे इधर जगह बच जाएगी। तो वॉश बेसिन के आगे भी हमें 21 इंच जगह चाहिए होती है मिनिमम, और हम अगर आपको बताएं तो 30 इंची इसमें ज़रूरत होती है।
तो ये एक प्लान था और इस प्लान को समझाने का मेरा एक ही मकसद था कि बहुत से मेरे ब्रदर हैं, बहुत से मेरे कस्टमर हैं जो अच्छे अच्छे प्लान समझने की कोशिश करना चाहते हैं लेकिन समझ नहीं पाते। तो ये जगह इसलिए मैंने छुड़वाया है कि सर ढाई फीट जगह आपके पास अगर है तो एक इंसान दस बाई पाँच के बाथरूम में ईजिली अपने आप को कंफर्ट महसूस कर पाएगा। अब इसकी अगर पाइपलाइन की हम बात करें तो पाइपलाइन किसी भी दिशा से हो सकती है, इस दीवार से भी आउट हो सकता है, इससे भी आउट हो सकता है, इससे भी आउट हो सकता है। लेकिन अगर मैं एक ड्राइंग पे पाइपलाइन बताऊंगा तो मुझे चार दिशा से बनानी पड़ेगी, तो उसके लिए मुझे एक ड्राइंग पे चार वीडियो बनाने पड़ेंगे, तो वो मैं ज़रूर आपके लिए बनाऊंगा। अभी के लिए आपने समझा कि ये यहाँ पे मैंने तीनों का सेटअप क्यों किया। अब इसमें गेट के पास में वॉश बेसिन लगाने का मेरा एक मकसद था कि सबसे ज़्यादा हमारे वॉश बेसिन यूज़ होता है, जैसे एंटर करते हैं खाने के बाद हाथ धो सकते हैं, या फिर जब भी हम सो के उठते हैं तब मुंह धोते हैं, यहाँ पे ब्रश करते हैं, सारा काम यहीं पे होता है। तो सबसे पहले हम इसको इसलिए लेके आए कि ज़्यादा दूर तक बंदे को बाथरूम में एंटर ना करना पड़े। उसके बाद में हम सीट को यूज़ करते हैं दिन में, यानी कि फ्रेश होते हैं, टॉयलेट वगैरह जाते हैं, तो उस दौरान हमें सेकंड नंबर पे हमें टॉयलेट सीट का यूज़ करना पड़ता है। और लास्ट जो थर्ड नंबर पे है वो है बाथ टब और शावर एरिया, क्योंकि हम पर डे एक बार या दो बार नहाते हैं, लेकिन टॉयलेट सीट को तीन से चार बार यूज़ लेते हैं और वॉश बेसिन को एक दिन के अंदर छः से सात या आठ बार भी यूज़ हम लेते हैं। तो इसीलिए मैंने इसको फर्स्ट नंबर पे यहाँ रखा है, सेकंड नंबर पे सीट को रखा है और थर्ड नंबर पे बाथ एरिया और बाथ टब रखा है। तो इसमें मेरे ख्याल से कोई कन्फ्यूजन नहीं है। फ्लोरिंग की अगर हम बात करें तो ये फ्लोर इस फ्लोर से तकरीबन आधा इंच तो डाउन रहना चाहिए ताकि इसका पानी इस फ्लोर पे ना रहे और ये फ्लोर हमेशा ड्रायर आपको मिले। तो इस वीडियो के साथ में आपको कुछ माइनर सी बारीक सी चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर नहीं आई हैं तो हमें कमेंट करके बताएं, हम और कोशिश करेंगे आपको अच्छा समझाने की। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।